Hello friends, welcome to Amazing Learning Hub channel. आज हम डिस्कस करते हैं copyright strike. Copyright strike Kya hai? यदि हम यूट्यूबर हैं, वीडियो बनाकर यूट्यूब में अपलोड करते हैं तो इसको जानना बहुत ज़रूरी है। यदि ओरिजिनल कंटेंट का बिना अनुमति के उपयोग करते हैं तो कौन कंटेंट का ऑनर आपके चैनल पर copyright strike भेज सकता है। अब आपने जिस वीडियो में इस कॉपीराइटेड कंटेंट का उपयोग किया है, copyright strike आने पर वह वीडियो आपके चैनल से डिलीट भी कर दी जाती है। यदि तीन महीनों के दौरान दो बार और स्ट्राइक आ जाता है, अर्थात थ्री टाइम स्ट्राइक आता है, तो आपका चैनल डिलीट कर दिया जाएगा, जिसके बाद आप उस यूट्यूब चैनल से भविष्य में वीडियो अपलोड नहीं कर सकते हैं। copyright strike के नुकसान। अगर copyright strike आता है तो उससे नुकसान होता है। सबसे बड़ा नुकसान यह है कि आप किसी दूस-, दूसरे के ओरिजिनल कंटेंट को उसकी अनुमति के बिना उपयोग करते हैं तो उस कंटेंट का ऑनर आपके चैनल पर copyright strike भेज सकता है, जिसके बाद आपकी वीडियो को यूट्यूब द्वारा हटा दिया जा सकता है या डिलीट कर दी जाती है। यही नहीं बल्कि तीन महीनों के यन-, अंदर फिर से और कॉपी दो टू copyright strike आपके यूट्यूब चैनल पर आता है तो आपका चैनल डिलीट कर दिया जाता है। चैनल डिलीट होने के बाद आप उस यूट्यूब चैनल में कभी भी वीडियो अपलोड नहीं कर सकते, ना ही किसी प्रकार की अर्निंग होती है। दूसरा ये भी नुस्क-, नुकसान है कि आप जिस भी वीडियो में किसी दूसरे के कंटेंट का उपयोग किया होगा उस वीडियो से आपकी जितनी भी अर्निंग होगी तो उस कंटेंट को असली ऑनर को दे दिया जाएगा। लेकिन ये स्थिति तब आती है जब आपका चैनल पहले से ही मोनेटाइज हो चुका है। copyright strike से भले ही आपके चैनल को कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। थर्ड ये कि मैंने अभी आपको copyright strike के सेकंड नुकसान बताए हैं, आपको इससे और नुकसान भी उठा, उठाने पड़ सकते हैं। copyright strike से कैसे बचें? कॉप यदि आपने समझ, यदि आपने copyright strike आया है तो उससे कैसे बच सकेंगे? आप किसी के कंटेंट का इस्तेमाल नहीं करिए। अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो उसका ऑनर से आप एक बार परमिशन ले लीजिएगा, जिस उसके बाद उस कंटेंट का उपयोग करें। लेकिन यदि आप चाहें तो जिस जिस वेबसाइट से या वीडियो से आपने कंटेंट कॉपी किया है तो उस वेबसाइट का नाम या लिंक को अपने डिस्क्रिप्शन में दे सकते हैं। copyright strike को कैसे हटाएँ? यदि आपके यूट्यूब चैनल पर copyright strike आ जाता है तो उसको हटाना भी एक आवश्यक का स्टेप है। इसके लिए आप ओरिजिनल ऑनर से आप परमिशन ले सकते हैं। अगर वो परमिशन देंगे तो यूट्यूब आपके यूट्यूब स्ट्राइक copyright strike को हटा देगा। सेकंड, काउंटडाउन नोटिफिकेशन। आप जिस भी वीडियो पर copyright strike आया है तो उसके उपयोग के लिए सभी कंटेंट हंड्रेड परसेंट आपके होने चाहिए। उस वीडियो में उपयोग किए गए कंटेंट के ऑनर आप ही हों हैं, ये आपका अपना ही हक होगा। इसके लिए आपको काउंटडाउन नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई करना होगा, जिसके बाद पूरे मामले की सुनवाई कोर्ट में की जाएगी। वहाँ आपको प्रूव करना होगा कि ये वीडियो आपका ही है। अगर आप ये प्रूव कर देते हैं कि यूट्यूब में आपके चैनल में वीडियो में जो भी कंटेंट है वो आपके द्वारा बनाए गए हैं, तो आपका copyright strike हट जाएगा। थर्ड, कॉपीराइट स्कूल। इसमें भी इस कॉपीराइट स्कूल ये भी यूट्यूब का ही भाग है। इस कॉपीराइट स्कूल को आप आसानी से अटेंड कर सकते हैं और यूट्यूब चैनल से उन सभी copyright strike को हटा सकते हैं जो एक्सपायर हो गए हैं। इसे यूट्यूब द्वारा ही अपने प्लेटफॉर्म पर उपस्थित चैनल पर भेजा जाता है। सभी चैनल पर you copyright school का ऑप्शन नहीं आता है। Thank you.